Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएँगे paneer bhurji. तो मैंने ले लिया है टमाटर, शिमला मिर्च, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज और पनीर। सभी सब्जियों को हम बारीक काट लेंगे छोटे छोटे से टुकड़ों में और फिर हम पनीर को मैश कर लेंगे। आप डायरेक्ट छेने से भी बना सकते हैं। मेरे पास पनीर थी तो मैंने इसे मैश कर लिया है। तो अब हम बनाएँगे paneer bhurji. मैंने ले लिया है तीन टेबलस्पून ऑयल। मैंने सरसों का तेल लिया है, आप भी सरसों का ही लीजिए, यह हेल्दी भी होता है। मैंने डाल दिया है आधा चम्मच जीरा और जीरे को थोड़ा सा तड़कने देंगे, थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। फिर डाल देंगे लहसुन और हरी मिर्च कटी हुई। अब हम इन दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा कलर चेंज होने लगेगा लहसुन का, तो हम ऐड करेंगे इसमें प्याज। प्याज इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है, तो हम प्याज स्किप नहीं कर सकते हैं। प्याज को थोड़ा सा फ्राई करेंगे, कलर चेंज होने लगेगा, लाइक ट्रांसलूसेंट पिंक होने लगेगा, तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। हम इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे वरना जल जाएगा। फिर ऐड कर देंगे हम इसमें टमाटर। टमाटर को भी ऐड कर देंगे और फिर उसके बाद शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। फिर हम डाल देंगे इसमें नमक, जिससे ये सब्ज़ी जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ सॉफ्ट करना है। तो इन दोनों को डाल कर, मतलब इन दोनों को हम चला लेंगे। फिर उसके बाद थोड़ी देर के लिए ढक भी सकते हैं, वरना ऐसे भी सॉफ्ट हो जाएंगी सब्जियां, बट ढक देंगे तो थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगी। फिर मैंने ले लिया है वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर और one four tablespoon red chilli powder. इसे भी हम मिला देंगे और थोड़ी देर इसे पकाएंगे। सब्जियां अप्रॉक्स सॉफ्ट हो गई हैं। मैंने एक चम्मच, एक चम्मच से थोड़ा कम, like three four tablespoon मैंने सब्जी मसाला डाल दिया है इसमें। सब्जी मसाले से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। सब्जियां अप्रॉक्स सभी सॉफ्ट हो गई हैं। आप इसमें मटर भी डाल सकते हैं। मैंने मैंने मटर डाला नहीं क्योंकि मेरे पास था नहीं। तो मटर डालने से टेस्ट और वॉल्यूम दोनों ही बढ़ जाएगा, आप ज़रूर डाल सकते हैं।
कितनी देर से हो रही है?
हमने डाल दिया है पनीर। पनीर को भी डाल करके अच्छे से मिला देंगे।
paneer bhurji बहुत ही टेस्टी लगती है, मुझे तो ये बहुत पसंद है और मेरे घर में सभी को ये बहुत पसंद है। देखिए paneer bhurji को हम ज़्यादा सूखा नहीं करेंगे, हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। अगर अगर इसकी कंसिस्टेंसी सही है तो हम पानी नहीं ऐड करेंगे, बट मुझे लगता है दो तीन चम्मच पानी डाल देना चाहिए। तो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही प्रॉपर, बहुत ही परफेक्ट आती है, इसीलिए मैंने तीन चम्मच पानी डाल दिया है। और इसे हम थोड़ी देर और भून लेंगे। अगर सूखा हो जाता है तो फिर इसका टेस्ट मतलब वो आलू भुजिया की तरह लगने लगता है और उसका टेस्ट अच्छा नहीं रहता है ना। तो इसीलिए हमने रेस्टोरेंट स्टाइल बनाया है paneer bhurji, तो वो ऐसे ही रहेगी। एंड देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है और टेस्ट भी उतना ही अच्छा है। हम इसमें हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया बिल्कुल नहीं छोड़ सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा लगता है। हर एक सब्ज़ी में ये अच्छा लगता है, इसमें भी ये बहुत अच्छा लगेगा। देखिए कितनी अच्छी सी बन के तैयार हुई है हमारी paneer bhurji. हम इसे निकाल लेंगे और रोटी या नान किसी के साथ भी हम इसे सर्व करेंगे। बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है ये। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और प्लीज़ अपने एक्सपीरियंस को शेयर करिएगा हमारे साथ कमेंट सेक्शन में। एंड वैसे ये काफ़ी टेस्टी था, मेरे पापा को बहुत पसंद आया, इनफैक्ट सभी को बहुत पसंद आया। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। And thank you so much for watching. Please support me and subscribe my channel and like the video if you like it. Thank you. Bye bye.